हूँ प्रूप मिट जाता है पर प्यार तो दिलदार नहीं मिठता अरे प्यार मिठ जाता है रूप मिठ जाता है पर प्यार तो दिलदार नहीं मिठता और पंक्ति कह रही है क्या बात कई तूने है तो बाद ये दिल पे इमान मचल जाएगा गोरे रंग पे नहीं इतना गुमान कर गोरा रंग दो दिल में डल जाएगा पुरे रंग दो दिल में डल जाएगा पुरे रंग दो दिल में डल जाएगा और एक लाइन पर बड़ा अश्र हुआ हम लोगों को कैसे हमारे छोटे लाल दादा फुरुसकार देने आ रहे थे हां और जैसे फुरुसकार देने मंच पे चड़े बाई सामने तुरूंद हाथ से इशारा कर दिया और लाइन क्या बोल लहे थे यां मैं समा हूँ तु एं परवाना तो मुझे से पहले तू ढद जाएगा यह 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 एक तो विचारे पुरुषकार देने आरे उपर से कर दो मुझसे पहले तू ढ़ल जाएगा ओफ गंदी बात ऐसे कम से कम तूम तो न गोलो और बोलने थे पैसे सोचा तो कुछ इतना किराया लगा जाएगा जैसे मझ बचले वैसे मुझसे पहले तू ढ़ले क्या कहें है चलिए ठीक है जो भी आपका गीत है बढ़िया है बहुत है बढ़िया है अब बेस कम करके पतली कर दिया है और देखे घर का लिखा हुआ गीत है आपका है और लाय ने देखे कितनी बेजोड आई है सारी लाइने डगमगा रही है यह तंबू की तरह है देखे कैसे कैसे राजा सांतन उसे मा गंगा ने कहा बोले महराज जिस दिन तू मेरा परिचाय पूछ लोगे कि उस दिन में यहां से चली जाओंगी आपको छोड़के चली जाओंगी परिचाय पूछ लोगे अच्छा जब साधी हुई थी तब परिचाय नहीं पूछा गया था साधी जो है बिना परिचाय के हो गई थी इसलिए तो साधी सक्सेद नहीं हुई तो कि अरे कम से कम कहानी तो ठीक से बताइए आप गंगा जी नहीं कि तुम आप मेरा परिचाय पूछो कि तो हम चले जाएंगे आप परिचाय पूछने से नहीं चोड़के चलेंगे वह तो आप अपने लोग को चली जाओंगी परिचाय पूछने से नहीं चोड़के चलेंगे वह मोदी जी ने पहले ही अधारकार बनवा दिया अब कोई किसी को छोड़के नहीं जाएगा आदेके लाइन भी क्या बोल लगी आपकी क्यों होनी हो चाहे अनो होनी होनी हो चाहे अनो होनी एक पल ना एक पल ना पल में टल जाएगी होनी हो चाहे अनो होनी एक पल में वो टल जाएगी के हे स्वामी प्राण प्रिया तेरी तो गंगा गंगा में मिल जाएगी पहले टल अफे मिल जाएगी अधर ऐसे लिखा जाता रदीव काफिया का कोई महतो ही नहीं है और पाप पाप कि साहित कुछ बन जाए कि तुने आप लोग फिरे यंद के बाराइगी कर दो पार यहाँ तर ना दाधार है पार ना दाहिए और जो भी हमारे विद्वान जन बैठे हैं आप सुभी का आशी ह्वाल चाहूंगी जब आप कि लानु को सुने आप लो और बात उस्दमें की है जिस समय भगवान कनिया संदी प्रस्ताव लेकर के हस्तिनापुर जा रहे थे दुरप्ती ने देखा कि कनिया तो संदी कराने जा रहे है और अगर ये संदी हो जाएगी तो जो मैंने प्रण किया है वो प्रण तो अधूरा ही रह जाएगा क्या बाँ बटे बाँ कनईया का रास्ता रोक करके दुरौपती खड़ी हो गई और कहने लगी भाईया अरे आप तो जाते हो आप तो जाते हो पर प्रण मेरा ये ध्यान तुम रखना जो मैंने प्रण किया उसको ध्यान रखना क्या आप तो जाते हो पर प्रण मेरा ये ध्यान तुम रखना अर देखो ये खुले रह गए तो अपने केशों की और इसारा किया अरे ये खुले रह गए तो मुश्किल हो जाए कश्ट ये सहना पनाईया को देख कर गे द्रौपती ने कहा अगनी सुता ये अगनी सुता तुम से कहती क्या ये अगनी सुता कहती तुम से के दुनिया की रीती बदल जाएगी अगर मेरे केश खुले रह गए तो दुनिया की रीती बदल जाएगी और कनाईया याद रखना ये अगनी सुता कहती तुम से के दुनिया की रीती बदल जाएगी और अगर मेरा प्रण पूरा ना हुआ तो ये पश्चता अपकी अगनी भी दुरुप्ती का जनम कहां से हुआ था अगनी कुंड से तो दुरुप्ती कह रही है के ये पश्चता अपकी अगनी भी तो अगनी अगनी में मिल जाएगी मैं वापस उसी अगनी में समा जाओंगी ध्यान रखिएगा इसको ये पश्चता अपकी अगनी भी तो अगनी अगनी में मिल जाएगी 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 एक टुकर और जोड़ रही हैं सुनिएगा सुनिए भगवान सूरी की पुत्री जिसका नाम है तप्ती और तप्ती का विवा हुआ राजा संवरण के साथ और तप्ती और राजा संवरण में कुछ अनबन हो गई और जब अनबन हो गई तो तप्ती कहने लगी अरे जियों का गण से आई तो जियों का गण से आई मैंने हर बात आपकी मानी लेकिन अगर मेरे सम्मान पर ठेस पहुचेगी तो अरे किन तु ये मन मानी किन तु ये मन मानी भाती नहीं इतनी लाचारी हो क्या बात क्या बात क्या बात एक बार तालियां हो जाएं बास ये वालना चक्र तो इसे ही गाना परेंगा अर्य अरे मारे वाती जय हैं अरे अरे वाती जय हैं क्या बाद समानी शरी सटीश उर्मा जी और मारे दादा अच्छा पकड़े बहिए और मारे दादा श्रीर राजी मिश्रा जी आपकी दर्व से एक ये मुलिवान सहरा और साथ में 500 बुद्राओं का अशीरवाद आया है एक बाद समी लोग तालियां बजा करके स्वागत करें वाँ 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 आईए सुने तपती ने राजा समुरन से कहा अरे जियों गगन से आई हर बात मैं मानी तुम्हारी हूँ लेकिन मारा सुनिये अरे किन तु ये मन मानी किन तु ये मन मानी भाती नहीं ने खो लाचारी हो मुझे ये लाचारी अपने आप पर मैं कुछ कह नहीं पा रही हूँ आप से तो मेरी लाचारी का मेरी मजबूरी का गलत मत्तब ना निका लिए अरे वरन संबरन कर लाए तो कहने लगी के वरन संबरन कर लाए अनो होनी हमको छल जाएगी अनो होनी हमको छल जाएगी कैसे तो वरन संबरन कर लाए अनो होनी हमको छल जाएगी और अगर मेरे सम्मान पर कोई ठेस लगी तो महरा सुनिए जो सूर्य अन्स से प्रगटी है तो फिर से सूरज में मिल जाएगी एक टोकरा और जोड़े दे रही हूं सुने भाई साथ जब एक बार भीम ने प्रतिग्या कर ली कि अगर मैंने दुर्योधन की जंगा ना तोड़ी तो कुछ भी ना कर पाया उसकी जंगा को तोड़के मैं अपमान का बदला लूँगा कर दो कि प्रतिग्या कि तो हुआ क्या आरे हु बंबने का जबाब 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 दीम कहने लगे जा ऐसे दिमाऊंगा कैसे के गर नहीं कर पाया अगर जंगा ना तोड़ पाया तो गर नहीं कर पाया मैं अपने प्राण त्याग दूँगा यही मेरा सपना है तो गर नहीं कर पाया तो प्राण त्याग है यही सपना और कहने क्या लगे हूं पवन पुत्र बात मेरी हूं पवन पुत्र तो बात मेरी सुनकर दुनिया ये हिल जाएगी और कहा क्या अगर मैं प्राण पूरा ना कर पाया जंगा ना तोड़ पाया तो मैं अपने प्राण त्याग दूँगा और एक पंग्दी सुनिये का जैसे आपने का कि यह मिट्टी है तो मिट्टी मिट्टी में मिल जाएगी वैसा ही भीम ने क्या कहा इस तन को छोड़के बाई साब इस तन को छोड़के ये सांसे ये पवन पवन में मिल जाएगी ये सांस ये वाईू वायू वायू में मिल जाएगी तो इस तन को छोड़िके ये जासे तो वायू वायू में मिल जाएगी वायू वायू में मिल जाएगी वायू वायू में मिल जाएगी और ये 100 मुद्राएं श्री शियु सेवा संसान बड़े महादेव मंदिर महोना लखनव आपके द्वारा 151 पत्र मुद्राओं का आशिरवाद प्रदत हुआ है जरदै से नमन वंदन है आशिरवाद की कामना है बहुत बहुत साथ बाद धन्यवाद आये गीत मैं पुना अपनी योड़ से आपके लिए दे रही हूं सुनिये कुछ जल आया एक पचास रुपए हो रहा है थे वह परची दे लेकर परची तो ओड़ गई और जिसके भी हों वो दुबारा नाम बता जाएं एक ये पुना आपके सेवा में लेकर चल लही हूं है चुलिए सबीलो आप आप